नमस्कार। आपने भी किसी न किसी ग्रंथ से कुछ ना कुछ तो सीखा होगा अपनी ज़िंदगी में, बचपन से लेके अभी तक कुछ ना कुछ, SrimadBhagavadGita में, रामायण में, बाइबल में या फिर गुरु ग्रंथ साहब में। इसी तरीके से मैंने भी बहुत कुछ सीखा, लेकिन जो लाइफ चेंजिंग स्क्रिप्ट थी मेरी, वो मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहूँगी कि मैंने ऐसी कौन सी बहुत सारी चीज़ों में से आज मैं चार बातें आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगी। मैंने SrimadBhagavadGita में से क्या सीखा और जिससे मेरी ज़िंदगी बदल गई। आइए आज ये डिस्कस करते हुए मैं आप लोगों के AcharyaMonica पाँच साल से भी ज़्यादा इस फील्ड में और बहुत थोड़ा ज्ञान SrimadBhagavadGita का आप लोगों के सामने लेकर आई हूँ। शायद आपको मेरी बातों से कुछ रिलेट हो पाए और आप भी इसको पढ़ना शुरू हो जाए। जब आप ऐसी स्थिति में हो जब आपको समझ नहीं आ रहा हो मुझे क्या करना है, SrimadBhagavadGita को खोलिए और जो चैप्टर आता है वो पढ़ लीजिए और वो आपके लिए आंसर होगा। कौन सी चार चीज़ें? पहली चीज़, सबसे पहले, जो नष्ट नहीं हो सकता उसके लिए शोक क्यों करना है अर्जुन। चैप्टर दो श्लोक दस से तीस में यहाँ पे श्री कृष्ण अर्जुन को समझाते हुए कहते हैं, जब कोई चले जाता है तो तू शोक क्यों करना, किस लिए करना? क्योंकि जो ये शरीर के अंदर एक शरीर ही रहता है, वो जो शरीरी वो आत्मा है, और वो आत्मा ने तो अपने कपड़े बदलने ही है। वो आज एक कपड़ों में है तो कल दूसरे कपड़ों में होगी। तो इसीलिए जब कोई चले जाता है तो हम शोक नहीं करना चाहिए। अगर हमने उनसे कनेक्शन बनाना है तो हम मेडिटेशन के थ्रू अपना कनेक्शन हम बना सकते हैं। तो ये मुझे मेरे को कैसे मेरे लिए इस चीज़ ने हेल्प करा। जब मेरी माँ इस दुनिया से चली गई, ऐसा लगा था कि मेरी ज़िंदगी में सब कुछ ख़त्म हो गया और मैं ज़िंदगी जी नहीं पाऊँगी। और उस वक्त मुझे ये श्री कृष्ण की बातें याद आई और समझ में आने लग गया कि शोक नहीं करना, क्योंकि उनसे कनेक्शन तो हो ही जाएगा, क्योंकि आत्मा को हम नष्ट नहीं कर सकते। दूसरी बात मैं बताऊंगी कि मुझे क्या ऐसी चीज़ अच्छी लगी, वो ये गुस्सा भ्रम और बुद्धि से नष्ट हो जाता है सब कुछ। अगर किसी में गुस्सा बहुत होता है, उस गुस्से से भ्रम होना शुरू हो जाता है, गुस्से से कन्फ्यूजन होनी शुरू हो जाती है, और जब कन्फ्यूजन होती है तो आप एक राइट डिसीजन नहीं ले पाते, और राइट डिसीजन नहीं ले पाते तो आपके बनते हुए काम भी ख़राब हो जाते हैं। इसीलिए हमारे को कभी भी उतना गुस्सा नहीं करना चाहिए जो खुद के लिए हानिकारक हो। ये ये हमारा चैप्टर दो श्लोक 62 से 63 में है, आप इसको पढ़ के देखिएगा, आप समझ जाएंगे। अब मैं तीसरी बात कौन सी आपके साथ डिस्कस करूँगी। तीसरा पॉइंट है, मुझ में रमे हुए की जिम्मेवारी मेरी है। चैप्टर नौ में यहाँ पे श्री कृष्ण समझाते हुए कहते हैं, अगर तूने मेरे को सौंप दिया है तो तेरी जिम्मेवारी मेरी है।
अगर तू सिर्फ ये सोचता है, हर चीज़ करता हुआ अगर तू ये सोचता है कि वो मैं कर रहा हूँ तो मैं ही तेरी जिम्मेवारी लूँगा, और अगर तू हर वक्त ये सोचेगा कि मैंने ये किया और मैंने ये किया, तो फिर जिम्मेवारी तू अपनी खुद को उठा ले। तो मैंने क्या सोचा कि अगर मेरी जिम्मेवारी मेरा भगवान लेता है तो इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। अगर वो मेरे लिए इतना कुछ सोचता है तो मैं अपने लिए क्यों सोचूं, क्योंकि वो मेरा काम कर रहा है ना। इसीलिए ये बहुत अच्छा है, इस ये चैप्टर नाइन पढ़ेंगे आप बहुत कुछ समझ पाएंगे। और मैं चौथी बात आपसे डिस्कस करूंगी, आपे का अध्ययन से होने वाला ही ज्ञान है। ये चैप्टर तेरह में श्लोक सात से दस में दिया हुआ है। यहाँ इतनी अच्छी बात यहाँ श्री कृष्ण समझाते हुए कहते हैं कि अपना अध्ययन पहले करो। आप कौन हो, आपने कहाँ क्या गलती कर रहे हो, आप ये समझो। आप हमेशा ये सोचते रहते हो कि आपके बेटे ने ये क्यों नहीं कुछ किया या आपके हस्बैंड ने ये क्यों नहीं किया। सब लोग एक इंडिविजुअल हैं, ये इस तरीके से मानना शुरू करिए। जिस दिन आप ये समझेंगे हर एक इंसान एक इंडिविजुअल है, आपका बेटा एक इंडिविजुअल है, शुक्र मनाइए उस बेटे का जो आपको माँ और बाप कहता है, शुक्र मनाइए उस हस्बैंड या वाइफ का जो उस रिलेशन को एक्नॉलेज करता है। तो इसीलिए हमारे को एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी चाहिए। और भीड़ भाड़ में भी एकांत में होके बैठ। यहाँ पे श्री कृष्ण क्या समझाते हुए कहते हैं कि भीड़ भाड़ मतलब आपकी खुद की फैमिली को छोड़िए मत। अपनी फैमिली में सब लोग अपने अपने काम कर रहे हैं, लेकिन तू कुछ ऐसा वक्त निकाल जो तू अकेले में बैठ और मुझसे रिलेट कर और मुझसे बातें कर और ये देख कि तू खुद कहाँ गलत है। जिस दिन हम ये सोचने लग जाते हैं कि मैं कहाँ गलत हूँ, उस दिन हमारी ग्रोथ होनी शुरू हो जाती है। लेकिन जब हम ये सोचते हैं कि हम कभी गलत हो ही नहीं सकते, तो वहाँ पे हमारी ग्रोथ कभी नहीं हो सकती। ये ऐसे चार पॉइंट्स हैं जिसने मेरी ज़िंदगी बदल दी। और भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो मैं डेफिनेटली अगले किसी वीडियो में शेयर करूँगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर और लाइक करना मत भूलेगा। और जो चैप्टर में जो श्लोक बोला है, अगर चैप्टर नहीं पढ़ सकते तो श्लोक पढ़ के रिलेट करके देखिए, आपकी भी लाइफ बदल जाएगी जैसी मेरी बदली है। Thank you so much.